IPL 2019 में आपकी फेवरेट टीम्स, प्लेयर्स और सभी मैच की डिटेल्स के बारे में जानने के लिए हमारे साथ बने रहे और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
IPL 2019 में Delhi Capitals और Mumbai Indians के बीच दिल्ली के फिरोजशाह कोटला मैदान में मैच खेला गया। मुंबई ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग करने का फैसला किया। आईपीएल में ऐसा बहुत ही कम देखने को मिलता है जब टॉस जीतकर कोई टीम पहले बैटिंग करे। ये वैसा ही एक मौका था और दिन के अंत में मुंबई ने अपने इस फैसले को एकदम सही साबित किया। मुंबई ये मैच 40 रनों से जीत गई। Delhi Capitals मात्र 128 रन ही बना सकी। सिर्फ शिखर धवन ही 30 अंकों का आंकड़ा पार कर पाए। राहुल चाहर ने 3 विकेट निकाले। लेकिन यहाँ बात है मैच के अंत की। दिल्ली की बैटिंग थी और 18वां ओवर चल रहा था। गेंद Jasprit Bumrah के हाथ में थी। जसप्रीत ने बहुत ही कम रन दिए थे और हमेशा की तरह मुंबई का साथ ही दे रहे थे। पहली गेंद उन्होंने अक्षर पटेल को दी। पटेल ने गेंद को सिर्फ टैप भर किया और क्रीज से बाहर निकल पड़े। लेकिन एक ही पल में उन्हें इस बात का एहसास हुआ था कि बॉल काफी पास में है और वो दौड़े तो बुमराह उन्हें आउट कर सकते हैं। उन्होंने रन लेने का मन बदल दिया, लेकिन तब तक नॉन स्ट्राइकिंग एंड पर खड़े Keemo Paul काफी बाहर आ चुके थे और आधी पिच पार करके खड़े थे। लेकिन तब तक बुमराह ने गेंद उठा ली थी। विकेट्स पर कोई नहीं खड़ा था। उन्हें समझ में आ गया था कि या तो डायरेक्ट हिट लगेगी और वो आउट होंगे या फिर वो बच जाएंगे। उन्होंने दौड़ना बंद कर दिया। बुमराह ने एक जगह खड़े होकर अंटी लगाई और गेंद फेंक मारी। लकड़ी में लगी नारंगी लाइट्स जल उठी। Delhi Capitals का 7वां विकेट 107 रनों पर गिर चुका था। अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर करें। साथ ही अपने व्यूज हमें कमेंट करके जरूर बताएं। India Trending News की रिपोर्ट। सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसे ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग News के लिए।